अस्सलाम वालेकुम टू ऑल ऑफ you. तो साथियों कैसे आप सब लोग। आज का जो हमारा वीडियो रहेगा इसमें हम Indian Army जनरल ड्यूटी का SAMPLE PAPER डिस्कस करने वाले हैं। तो आज के इस वीडियो में हम 35 क्वेश्चन डिस्कस करेंगे। तो इन 35 क्वेश्चंस में से आपका स्कोर कहां तक जा पहुंचेगा, आप कितने प्रश्न सही कर पाओगे वो आपको देख लेना है। तो सभी लोग अपना स्कोर नोट करते जाएंगे, साथ ही साथ वीडियो के एंड में कमेंट बॉक्स में अपना स्कोर मेंशन करेंगे। देखते हैं कि यहाँ पे किसका स्कोर कहां तक जा पहुंचेगा। सभी के सभी जो है क्वेश्चंस क्या है, सिलेक्टेड क्वेश्चंस है। यहाँ पे आपके लिए इंपॉर्टेंट प्रश्न रहने वाले हैं, इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस रहने वाले हैं। तो ज्यादा भी टाइम हम वेस्ट नहीं करेंगे, डायरेक्टली हम आते हैं अपने क्वेश्चंस की तरफ। यहाँ पे देखिए सबसे पहला प्रश्न क्या कह रहा है, which is the deepest ocean in the world. तो यहाँ पे वर्ल्ड का डीपेस्ट ओशन आपसे पूछा गया है, Indian Ocean, Atlantic Ocean, Pacific Ocean या अरबियन सी। तो सी पार्ट पैसिफिक ओशन इसका राइट आंसर होगा। That mean Pacific Ocean is the deepest ocean in the world. इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, दूसरा नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, what is the term for a member of the Rajya Sabha. तो जो राज्यसभा का मेंबर होता है उसका टाइम पीरियड क्या होता है, उसकी टर्म क्या होती है, 5 इयर्स, 4 इयर्स, 2 इयर्स या 6 इयर्स। तो एज पर ऑप्शन यहाँ पे 6 इयर्स हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, दैट्स क्वेश्चन नंबर थर्ड। तीसरे प्रश्न पे हम आ जाते हैं। यहाँ पे देखिए क्या कह रहा है, Who was the first Indian to be appointed president of International Court of Justice. आपको बताना है कि इनमें से वो पहले इंडियन कौन रह चुके हैं जिसे इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का प्रेसिडेंट अपॉइंट किया गया है। नगिंद्रा सिंह, भगत सिंह, डॉक्टर हरदयाल या नन ऑफ these. तो ए पार्ट नगिंद्रा सिंह हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए चौथा प्रश्न क्या कह रहा है, फोर्थ नंबर क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं, which day is observed as human right human rights day. आपको बताना है कि ह्यूमन राइट्स डे कब सेलिब्रेट किया जाता है, 24 अक्टूबर, 4 जुलाई, 10 दिसंबर या नन ऑफ these. तो ह्यूमन राइट्स डे की अगर मैं बात करूं 10 दिसंबर को सेलिब्रेट किया जाता है। That mean C part इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, दैट्स पांचवें प्रश्न पे हम आ जाते हैं, India's biggest multipurpose river valley project is. तो कौन सा है, वो है हेराकुंद, आ, नहीं यहाँ पे भाखड़ा नांगल है, बी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए सिक्स्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, in which state Sanchi stupa situated. यहाँ पे सांची स्टूपा की लोकेशन आपसे पूछी गई किस स्टेट में ये देखने को मिलता है, मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, बिहार या महाराष्ट्र। तो यहाँ पे अगर मैं मध्य प्रदेश की बात करूं, ए पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए each one teach one programme is related to, जो each one teach one programme है इसका संबंध किसके साथ है, education, regular education, non formal education या ऑकवर्ड सिटीजन। तो यहाँ पे एजुकेशन के साथ इसका संबंध है, दैट मीन ए पार्ट हमारा राइट आंसर होगा।
इसके बाद देखिए आठवां प्रश्न क्या कह रहा है, when was Shimla pact between India and Pakistan linked. सबसे पहले आपको ये नोट डाउन करना है जो शिमला पैक्ट साइन हुआ है बिटवीन इंडिया और पाकिस्तान हुआ है, कब हुआ है? 1972 में हुआ है। That mean D part हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, क्वेश्चन नंबर 9 पे हम आ जाते हैं, the river Mahanadi originate from. अगर मैं महानदी रिवर की बात करूं ये कहां से ओरिजिनेट होता है? रायपुर, छत्तीसगढ़, उज्जैन या देहरादून। तो छत्तीसगढ़ की अगर मैं बात करूं बी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 10, who wrote the book Anand Math. तो चलिए बताइए आनंद मठ के लेखक कौन है? बंकिम चंद्रा चटर्जी, बिल्कुल ए पार्ट ही इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद यहाँ पे मेघदूत के आथर आपसे पूछे गए हैं, तो मेघदूत का आथर कौन है? कालिदास, तुलसीदास, कौटिल्य या वेदव्यास। तो कालिदास की अगर मैं बात करूं ए पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 12, dash is the largest planet of the solar system. तो सोलर सिस्टम में जो लार्जेस्ट प्लेनेट कंसिडर किया जाता है वो कौन सा है? जुपिटर, मर्क्यूरी, वेनस या नन ऑफ these. तो ए पार्ट जुपिटर इसका राइट आंसर होगा और जुपिटर को जो है गेंट प्लेनेट के नाम से भी जाना जाता है। इसके बाद देखिए next question, which of the which of these is not a part of our parliament. तो हमारे पार्लियामेंट का इनमें से पार्ट कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। यहाँ पे क्या हो गया इसके साथ, थोड़ा बहुत वेट कीजिए, पता नहीं इसके साथ क्या टेक्निकल एरर आ गया है, हम रिफ्रेश कर लेते हैं, थोड़ा बहुत वेट कीजिए। I think यहाँ पे दोबारा से इसे ओपन करना पड़ेगा, कुछ दिक्कत आ गई है इसमें। कोई बात नहीं, मैनेज कर लेते हैं, मैनेज कर लेते हैं। वेट वेट, कहाँ पहुंचे थे हम? हाँ यहाँ पे हम पहुंचे थे, बस हो गया एडजस्ट, हो गया हो गया। यहाँ पे इसको हम पेन यूज कर लेते हैं, रेड कलर, थोड़ा बहुत बोल्ड कर लेते हैं, प्लस यहाँ पे इतना हो गया। तो चलिए हमारा क्वेश्चन क्या था, which of these is not a part of our parliament. तो पार्लियामेंट का पार्ट इनमें से कौन सा नहीं है ये आपको बताना है। और इस क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं ये आपके लिए होमवर्क है, तो कमेंट बॉक्स में आप मुझे इसका आंसर जरूर करोगे। इसके बाद देखिए next question, question number 14, where did Ashoka fought his last battle. तो अगर मैं बात करूं अशोका की, तो अशोका का जो लास्ट बैटल था वो था बैटल ऑफ कलिंगा, जो जो इसका लास्ट युद्ध था, आखिरी युद्ध था। और अगर मैं इस युद्ध की बात करूं ये कहां पे हुआ, ये कलिंगा में ही हुआ है। बैटल, बैटल ऑफ कलिंगा जो कि अशोका का आखिरी युद्ध था, ये कलिंगा में ही हुआ है, ये आप याद रख लेना।
इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, Gautam Buddha was born in. तो गौतम बुद्धा की अगर मैं बात करूं इसकी पैदाइश कब हुई है? 563 बीसी, 472 बीसी, 627 बीसी या नन ऑफ these. तो ए पार्ट 563 बीसी हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए सोलहवां प्रश्न क्या कह रहा है, where is the sorry what is the heart beat rate of a young healthy man. तो अगर मैं एक यंग हेल्दी मैन की बात करूं तो जो उसकी नॉर्मल हार्ट बीट रेट होती है वो क्या होती है? 72 बी 72 टाइम्स होती है पर मिनट, 72 टाइम्स, ठीक है ना। तो यहां पे बी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, दैट सत्रहवें प्रश्न पे हम आ जाते हैं, ब्रेन इज रिस्पॉन्सिबल फॉर। तो जो ब्रेन होता है, जो दिमाग होता है, उसका काम क्या होता है? Thinking, balancing of the body, both A and B या ओनली ए। देखिए यहां पे अगर मैं बात करूं बैलेंसिंग ऑफ द बॉडी की, तो ये तो ब्रेन का काम होता है, क्योंकि जो ब्रेन होता है, जो बैलेंस होता है बॉडी का, इसको पता है मुझे क्या करना है, किस तरह से चलना है, क्या कुछ करना है, तो माइंड इसको बताता है। तो थिंकिंग भी तो माइंड का ही काम होता है ना, that mean both A and B इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन, और हाँ यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैं आपको एक बात समझाने वाला हूं। यहाँ पे कभी कभार ऑप्शंस में किस तरह इस तरह से हो सकता है। देखिए अगर मैं कहूं लीमन, इंपॉर्टेंट पॉइंट है, लीमन में कौन सा विटामिन देखने को मिलता है? अगर मैं इस तरह से क्वेश्चन बताऊं, which vitamin is found in lemon, तो यहां पे ऑप्शन होगा इस तरह से ए विटामिन बी, बी इस तरह से होगा, विटामिन सी, सी इस तरह से होगा, विटामिन डी, और डी इस तरह से होगा, या इस तरह से होगा बोथ ए एंड बी, ठीक है ना, बोथ ए एंड बी, और डी पार्ट होगा ओनली बी। यहां पे आपको समझना है, यहां पे अगर मैं बात करूं तो लीमन में कौन सा विटामिन देखने को मिलता है? विटामिन सी देखने को मिलता है। तो आप बी पार्ट को मार्क कर सकते हो, कर सकते हो ना, विटामिन विटामिन सी देखने को मिलता है जो कि बी पार्ट में है। लेकिन यहां पे क्या है, यहां पे है ना ओनली बी, ओनली बी जब ऑप्शन में हो तो उस समय विटामिन सी यानी कि बी पार्ट को मार्क नहीं करना, उस समय डी पार्ट को मार्क करना। ये पॉइंट याद रख लेना जो मैं आपको सिखा रहा हूं यहाँ पे। कभी कभार ऐसा होता है, अदरवाइज विटामिन सी भी इसका आंसर है क्योंकि लीमन में विटामिन सी देखने को मिलता है। लेकिन यहां पे क्या मेंशन किया गया है, ओनली बी है ना, ओनली बी, तो यहां पे आप ओनली बी उस समय मेंशन करोगे। अदरवाइज अगर कुछ बोथ इस तरह से हुआ तो उस तरह से कुछ और जो है ऑप्शन के हिसाब आपको चूज करना है, लेकिन इसका भी ख्याल रखना, कभी कभार ऐसा होता है। तो यहां पे देखिए क्वेश्चन नंबर 18 इसके बाद क्या कह रहा है, ब्लड इज प्योरीफाइड बाय। तो ब्लड किसके द्वारा प्योरीफाई किया जाता है? यहां पे अगर मैं बात करूं ये काम किसका होता है, किडनी का होता है, है ना, किडनी का काम होता है ब्लड को प्योरीफाई करना।
और इसके बाद यहां पे देखिए dash is used thermometer to show the temperature. तो थर्मामीटर में क्या यूज होता है जो कि थर्मामीटर का टेम्परेचर शो करता है? लेड, मरकरी, सिल्वर या नन ऑफ these. तो बी पार्ट मरकरी इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए 20 number question, which of the following set of animals are cold blooded. तो कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स इनमें से कौन से हैं? तो यहां पे अगर मैं बात करूं डी, डी पार्ट की, तो डी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा, क्योंकि ये जो सेट है कोल्ड ब्लडेड एनिमल्स का सेट है, ये आप याद रख लेना। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, सोलर इक्लिप्स ऑकर when. देखिए यहां पे भी ये क्वेश्चन है, है ना। तो अगर मैं बात करूं 13 नवंबर वाले एग्जाम की, तो उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था। तो कब होता है सोलर इक्लिप्स? तो बी पार्ट इसका राइट आंसर होगा, moon comes between sun and earth, तो ये इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी की अगर मैं बात करूं तो गुड कंडक्टर ऑफ इलेक्ट्रिसिटी इनमें से कौन सा है? ग्लास, पेपर, कॉपर या वाटर। तो अगर मैं कॉपर की बात करूं, सी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए next question, question number 23, beri beri is caused due to deficiency of. तो सबसे पहले याद रखना बेरी बेरी क्या है, एक डिजीज है। तो ये किस विटामिन की डिफिशियंसी की वजह से होती है? विटामिन बी की डिफिशियंसी की वजह से होती है। That mean B stands for beri beri, और विटामिन बी को जो है बी वन के नाम से भी जाना जाता है, ये पॉइंट भी याद रख लेना। इसके बाद देखिए 24 नंबर क्वेश्चन, एटीपी इज, या आप कह सकते हो कि एटीपी स्टैंड्स फॉर, तो सिंपल सा फंडा है एडेनोसाइन ट्राई। इसके बाद आ जाते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे, that's question number 25, which law was started by Ernst Haeckel. तो इसके द्वारा कौन सा लॉ स्टार्ट किया गया है? Law of inheritance, the biogenetic law, law of dominance या लॉ ऑफ सेग्रीगेशन। तो यहां पे अगर मैं बात करूं लॉ ऑफ डोमिनेंस, तो डी पार्ट, सॉरी डी पार्ट नहीं, सी पार्ट इसका राइट आंसर होगा। नहीं नहीं नहीं, सॉरी सॉरी, ये नहीं होगा इसका, ये इसके द्वारा नहीं दिया गया था। अर्नेस्ट हैकल यहाँ पे पूछा गया है, ये इसके द्वारा नहीं दिया गया था, बल्कि ये लॉ इसके द्वारा दिया गया था, द बायोजेनेटिक लॉ, ठीक है ना, sorry the biogenetic law, B part इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए 26 number question, melting point of ice is. तो आइस का गलनक आप कह सकते हो क्या होता है, या मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, 0 डिग्री सेल्सियस होता है, तो ये आप याद रखना। और अगर मैं बात करूं वाटर के बॉइलिंग पॉइंट की, that is 100 degree Celsius, और मैक्सिमम पॉइंट की अगर मैं बात करूं that is 4 degree Celsius, ये आप याद रख लेना। इसके बाद देखिए यहाँ पे क्या क्वेश्चन पूछा गया है, क्वेश्चन की अगर मैं बात करूं 27 नंबर क्वेश्चन की, हीमोग्लोबिन is found in. तो हीमोग्लोबिन किस में देखने को मिलता है? ब्लड में देखने को मिलता है, और ब्लड का जो कलर होता है रेड, वो because of haemoglobin होता है, ये भी आप याद रख लेना।
इसके बाद यहाँ पे देखिए next question, the nucleus of an atom consists of. तो सिंपल सा फंडा है, proton and neutron, that means C part इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद यहाँ पे देखिए 29 number question, a mixture of metal dissolved in mercury is known as. तो इसे किस नाम से जाना जाता है, इस मिक्सचर को क्या कहते हैं जो कि मरकरी में डिसॉल्व होता है, ठीक है ना। तो ये जो मिक्सचर होता है मेटल का मिक्सचर होता है जो कि मरकरी में डिसॉल्व होता है, इसे किस नाम से जाना जाता है, इसे हम कह सकते हैं कि एमलगम, ठीक है ना। तो मिक्सचर से आप एमलगम, एमलगेशन आप याद रख सकते हो। तो ए पार्ट इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद आ जाते हैं क्वेश्चन नंबर 30 पे, the formula of ammonium chloride is. तो अमोनियम क्लोराइड का क्लोराइड की फार्मूला आपसे पूछी गई है, तो यहाँ पे NH4Cl ही इसका राइट आंसर होगा, ए पार्ट ही इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए रस्टिंग ऑफ आयरन इज, आपको बताना जो रस्टिंग ऑफ आयरन है, ठीक है ना, आयरन में जो है जंग लगना, रस्ट होना, तो ये क्या है, क्या ये फिजिकल चेंज है, केमिकल चेंज है, बायोकेमिकल चेंज है या इलेक्ट्रोकेमिकल चेंज है। तो यहाँ पे अगर मैं केमिकल चेंज की बात करूं, दैट इज बी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए 32 नंबर क्वेश्चन, पेनिसिलिन इज है। पेनिसिलिन क्या है, सिंपल सा क्वेश्चन है। पेनिसिलिन क्या है, एंटीबायोटिक है, फैट है, एंजाइम है या प्रोटीन है। तो पेनिसिलिन एक एंटीबायोटिक है, दैट मीन ए पार्ट इसका राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए next question, the female and male genes in the flower. सबको पता है फ्लावर में जो है मेल जीन्स भी देखने को मिलती है और फीमेल जीन्स भी देखने को मिलती है। और जो फीमेल जीन है उसे ओवा के नाम से जाना जाता है। और आपको बताना जो सॉरी यहाँ पे the male and female genes are, हाँ यहाँ पे देखिए जो मेल एंड फीमेल जीन होता है, एक तो ओवा होता है और दूसरा कौन सा होता है, जाइगोट, पोलन, पूपा या स्पर्म। तो यहाँ पे पोलन बी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। इसके बाद देखिए next question, which is the fundamental particle that constitute an atom other than proton and electron. देखिए सिंपल सा क्वेश्चन है ना ये। अगर मैं फंडामेंटल पार्टिकल की बात करूं that constitute of an atom, तो ये कौन कौन से होते हैं, एक तो प्रोटॉन होता है, एक तो इलेक्ट्रॉन होता है और दूसरा कौन होता है, न्यूट्रॉन होता है। यही तीन होते हैं। दैट मीन सी पार्ट हमारा राइट आंसर होगा। और इसके बाद जो हमारा आखिरी नंबर क्वेश्चन है, question number 35, which of the following is not a compound. आपको बताना है कि इनमें से कंपाउंड कौन सा नहीं है। यहां पे अगर मैं बात करूं आयर की, तो आयर कंपाउंड नहीं है, दैट मीन ए पार्ट ही इसका राइट आंसर होगा। तो उम्मीद करता हूं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो अगर पसंद आए वीडियो को लाइक शेयर जरूर कर देना। चैनल पे जितने भी लोग नए हैं चैनल को एक बार जरूर सब्सक्राइब करना। और हाँ, जिसने अभी तक प्लेलिस्ट चेक नहीं किया है तो प्लेलिस्ट एक बार जरूर चेक कर लेना, वहां पे आपको ढेर सारे पेपर्स मिल जाएंगे। agniveer gd के, ट्रेडिसमैन के, टेक्निकल के बहुत सारे पेपर्स मिल जाएंगे, एक बार उन्हें देख लेना। और इससे पहले भी मैंने इसी टाइप का एक SAMPLE PAPER करवाया है, तो अगर आपने अभी तक वो नहीं देखा है, मोस्ट इंपॉर्टेंट है, आपकी स्क्रीन पर जो वीडियो शो हो रहा है इस पर क्लिक करके एक बार वीडियो जरूर देखें।
मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियो है, इसे मिस ना करें, इसे स्किप ना करें। तो जल्दी से जाइए, वीडियो को देख लीजिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, दुआ में याद रखना। अल्लाह हाफिज, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।